जय श्री कल्कि। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। माता यशोदा और श्री कृष्ण की बॉन्डिंग आज भी लोग याद करते हैं। असीम प्रेम, वात्सल्य प्रेम और माता यशोदा की ममता आज भी लोग भजन गाकर उसे शब्दों में बयां करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो प्यार श्री कृष्ण ने महसूस किया माता यशोदा के पास रहकर, उनके आंचल में खेलकर, बड़े होकर, वो किसी और ने शायद महसूस नहीं किया होगा। तभी तो श्री कृष्ण ने बाल स्वरूप में माता यशोदा के सामने कुछ ऐसा रहस्य प्रस्तुत कर दिया कि माता यशोदा भी दंग हुए बिना नहीं रह सकी और तब उन्हें पता चला वास्तव में जो उनकी गोद में खेल रहा है नन्हा बालक, वो तो स्वयं भगवान है जो बाल स्वरूप में उनके पास आए हैं। एक दिन माता यशोदा श्री कृष्ण को सुलाकर, जब बाल स्वरूप में श्री कृष्ण थे, बाल गोपाल, उन्हें एक कमरे में सुलाकर दूसरे कमरे में जाती हैं ताकि वो अपने घर के कामों को निपटा सकें। अचानक उन्होंने देखा कि उनका बाल गोपाल, छोटा सा कृष्ण कन्हैया, वो खेल रहे हैं। उन्हें लगा अभी तो मैं इन्हें सुलाकर आई हूँ, फिर ये अचानक खिलौने से खेल कैसे रहे हैं, ठीक है जाग गए होंगे। तुरंत उन्हें फिर वहीं पर जहां वो खेल रहे थे वहीं पर थपकियां देकर माता यशोदा ने सुला दिया। फिर अंदर गई ताकि बिस्तर को ठीक किया जा सके, ताकि छोटे से बालक को जो बाहर के कमरे में सो रहा था अंदर लेकर उसे जाकर उसके बिस्तर पर सुला सकें। अचंभित रह गई माता यशोदा ये देखकर कि अंदर तो उनका बाल गोपाल सोया हुआ है जिस प्रकार उसे वो सुलाकर गई थी। फिर वो दौड़कर बाहर आई, फिर उन्होंने देखा कि श्री कृष्ण खेल रहे हैं। अब वो थोड़ा सा डर गई कि बाहर श्री कृष्ण अगर खेल रहे हैं तो अंदर जो बालक सो रहा है वो कौन है। फिर वो दौड़कर अंदर गई और ऐसा चार पांच बार हुआ। तब श्री कृष्ण भगवान को लगा अब उनका ये खेल बंद कर देना चाहिए, क्योंकि माता यशोदा अंदर से बुरी तरह डर गई हैं और उनके डर को देखकर अब श्री कृष्ण भगवान से रहा नहीं गया और उन्होंने अपना वो स्वरूप दिखला दिया माता यशोदा के सामने कि जिसमें उन्होंने देखा असंख्य नदियां, असंख्य पहाड़, असंख्य वन, असंख्य उपवन, असंख्य बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमारी पृथ्वी पर मिलती हैं, जीव जंतु, कुछ भी शेष नहीं रहा। वो इतनी ज़्यादा मात्रा में थी कि अचंभित रह गई, उनका मुंह खुला का खुला रह गया कि ये क्या हो गया।
वो तो अपने छोटे से बालक को, अपने प्यारे बेटे को, कृष्ण कन्हैया को सुलाने गई हैं। उन्हें देख रही हैं वो खिलौने से खेलते हुए अचंभित हो रही है, अचानक ये क्या हो गया। तब उन्हें समझ में आया कि वास्तव में उनके यहाँ साक्षात भगवान ने कदम रखा है। साक्षात भगवान उनके साथ बाल स्वरूप में अटखेलियां करते हैं, उन्हें ममता का प्रसाद दे रहे हैं वो। और तब उनके मन से डर कहीं भाग गया। और जब श्री कृष्ण अपने बाल स्वरूप में फिर से वापस लौटे तो हंसते मुस्कुराते हुए माँ की गोद में फिर से सिमट गए। तो ये है प्रभु की माया। कल्कि के रोम रोम में भी करोड़ों ब्रह्मांड बसते हैं। कल्कि कब किस रूप में किसके दरवाजे चले जाएं, किस भक्त को किस रूप में दर्शन दे दें, ये कोई नहीं कह सकता, कोई नहीं जान सकता। जिस भक्त के ऊपर उनकी असीम कृपा बरसेगी उसे वो दिखलाएंगे अपनी वो लीला कि शायद इंसान उस लीला को देखकर कहीं ना कहीं सहम जाए। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार माता यशोदा डर गई थी जब उन्होंने देखा बाहर भी कृष्ण, अंदर भी कृष्ण, इस कमरे में भी कृष्ण और उस कमरे में भी कृष्ण। और यही मैं आप लोगों को समझाती हूँ, यत्र तत्र सर्वत्र, हर जगह केवल और केवल कल्कि। उनमें ही कृष्ण है, उनमें ही राम है, उनमें ही नरसिंह है। श्री कृष्ण के, नारायण के जितने भी अवतार सब उनमें समाये हुए हैं। और वो चाहे तो ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार की मोहिनी स्वरूप ले लिया था असुरों को छल देने के लिए, असुरों को चीट करने के लिए, उनके धोखे का जवाब देने के लिए कि वो कहीं अमृत पीकर अमर ना हो जाएं, विष्णु भगवान को लेना पड़ा था मोहिनी स्वरूप। उसी प्रकार कल्कि के पास वो असीम शक्तियां हैं जिनका अंदाज़ा हम एक मानव के तौर पर लगा ही नहीं सकते। और जब मैं बतला रही हूँ उनके बारे में, यकीन मानिए अंदर से मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं कांप रही हूँ। शब्दों में बयान नहीं कर सकती मैं कल्कि भगवान को। इसीलिए कहा जाता है हरि अनंत हरि कथा अनंता।
शब्द कम पड़ जाए, ज्ञान कम पड़ जाए, हमारी दृष्टि कम पड़ जाएगी उन्हें देखने के लिए जब वो हमारे सामने खड़े होंगे, जिनके रोम रोम में करोड़ों ब्रह्मांड समाये हुए हैं। सोचिए वो कितना ताकतवर है। क्या हम शब्दों की सीमा में उन्हें बांध सकते हैं? बिल्कुल नहीं। अगर उनसे जुड़ना है तो हमें अवेकनिंग की उस लेवल तक पहुंचना होगा जब सब कुछ अलग हमसे हो जाए, यानी न स्वार्थ रहे, न अहंकार रहे, न कोई लालसा रहे, न ही किसी चीज़ को पाने की कोई चाहत। बस केवल हमारे सामने प्रभु और प्रभु से अपने आप को जोड़ने की जो हमारी इच्छा है वो सिर्फ हमारे मन में रहे, तब शायद हो सकता है भगवान कल्कि को हम पर थोड़ी सी दया आए और किसी भी स्वरूप में, चाहे बाल स्वरूप हो या किसी और स्वरूप जिसमें वो दर्शन देना चाहे, हमें वो दर्शन दे दे। लेकिन अपनी नज़रों से उन्हें पहचान पाना और उनसे बातें करने का सौभाग्य किस भक्त को प्राप्त होगा ये तो वो भक्त ही जाने, क्योंकि रामकृष्ण परमहंस को भी माँ काली ने तुरंत दर्शन नहीं दे दिया था। बहुत साधना की थी उन्होंने, बहुत परीक्षा कठोर ली गई थी उनकी, और तब रामकृष्ण परमहंस को, माँ शारदा को माँ काली का आशीर्वाद मिला था। और तब माँ काली जब उन्होंने ठोक बजाकर देख लिया था कि रामकृष्ण परमहंस वास्तव में उन्हें माँ के तौर पर देखते हैं, उनके लिए उनके दिल में बहुत ज़्यादा श्रद्धा है, भक्ति है, जो किसी भी प्रकार से किसी भी मुसीबत में टूट नहीं सकती। तो जब वो काली माँ की परीक्षा में हुए सफल, तब माँ काली के साथ रामकृष्ण परमहंस का वो रिश्ता जुड़ गया जो आज भी लोग याद करते हैं। माँ शारदा ने भी अपना पूरा जीवन माँ काली की स्तुति में लगा दिया। तो कैसे इतनी जल्दी हम पालेंगे भगवान कल्कि की कृपा? टाइम लगता है, साधना करते रहिए, जुड़ते रहिए, गुहार लगाइए, शायद कभी ना कभी आपकी पुकार, हमारी पुकार उन तक पहुंच जरूर जाएगी और किसी भी रूप में वो हमें दर्शन जरूर दे देंगे। लेकिन डरिएगा नहीं, क्योंकि हो सकता है उनका वो रूप बहुत लुभावना ना हो, बल्कि एक ऐसा रूप जो हो सकता है हमें उनसे दूर करने वाला हो, क्योंकि परीक्षा की घड़ी में जब भक्तों को वो लेके जाएंगे एक नए युग की ओर, तो भक्तों की शक्ति को बहुत अच्छी तरह परखेंगे Kalki Avatar. Thank you very much for watching my video.